आपका स्वागत करते हैं एक और नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे NIACL में 325 पोस्ट पर होने वाली रिक्रूटमेंट की। NIACL मतलब new India insurance company limited, जो कि एक सरकारी कंपनी है। देश भर में इनकी ब्रांचेज है और 325 अप्रेंटिस की पोस्ट या सीट्स भरी जाने वाली है। इसमें आपको एक साल के लिए हायर किया जाएगा, मतलब कि एक साल के लिए आपको ट्रेनिंग दी जाएगी और आपको नौ हज़ार रुपये स्टाइपेंड या सैलरी दी जाने वाली है। अगर हम बात करें हिमाचल की, तो हिमाचल में भी NIACL की ब्रांचेज है और यहाँ पर भी कुछ पद भरे जाने वाले हैं। आप इसके लिए अपना अप्लाई 21 सितंबर से लेकर 5 अक्टूबर 2024 तक कर सकते हैं। स्टाइपेंड आपको नौ हज़ार रुपये दिया जाने वाला है। एक साल के लिए आपको यहाँ पर रखेंगे और आप कम से कम ग्रेजुएट होने चाहिए। आपको लास्ट बार रिमाइंड करवाना चाहता हूँ कि हमारी ऐप के ऊपर जो ऑफर चल रहे हैं वो आज ख़त्म होने वाले हैं। मतलब कि अगर आप J I T, J accounts, auditor, police constable, patwari, JBT TET, JBT commission या कोई और भी कोर्स बाय करना चाहते हो तो आज आपको वो कोर्स चार सौ निन्यानवे की जगह मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिलने वाले हैं। हमारे उन कोर्सेज को बाय करने के लिए आपको हमारा Android app government jobs for you install करना होगा। हमारे इस ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कोर्स बाय कीजिए मात्र निन्यानवे रुपये में। आप अपने दिमाग में ये डाउट बिल्कुल मत रखिए कि निन्यानवे रुपये में पता नहीं क्या कुछ मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, कोर्स का एक्चुअल प्राइस फोर डबल नाइन है और निन्यानवे रुपये में स्पेशल उन्हीं के लिए कर रहा हूं क्योंकि बहुत लोगों के मुझे मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आती है कि प्राइस बहुत ज़्यादा है, मतलब कि अभी हम इतना पेड नहीं कर सकते। तो कोर्स में आपको सब कुछ मिलेगा, एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, डेली करंट अफेयर मिलेगा, डेली नया मटेरियल आपके लिए ऐड होता रहेगा और एग्जाम के दिन तक आपको यहाँ पर स्टडी मटेरियल दिया जाएगा। आपको यहाँ पर डाउट्स के सॉल्यूशन दिए जाएंगे। कोई अदर डाउट है, लाइक एज आपका करियर के रिगार्डिंग कोई डाउट है या कुछ और भी है, तो वहाँ पर भी मैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपके साथ अवेलेबल रहता हूँ चैट के माध्यम से। तो जल्दी कीजिए, ऐप इंस्टॉल कीजिए और कोर्सेज को बाय कीजिए मात्र निन्यानवे रुपये में। बात करते हैं फिर से आज के जॉब नोटिफिकेशन की। हिमाचल में दो पद भरे जाने वाले हैं, दोनों ही पद अनरिजर्व रहेंगे और इनमें से भी एक पोस्ट विजुअली इम्पेयर्ड के लिए रिजर्व रहने वाली है। अब बात करते हैं स्टेट वाइज वैकेंसीज की। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में एक पोस्ट फिलअप होने वाली है। आंध्र प्रदेश में दस पोस्ट रहेगी, अरुणाचल प्रदेश में एक पोस्ट रहने वाली है, असम में पाँच, बिहार में पाँच, चंडीगढ़ में तीन पोस्ट, छत्तीसगढ़ में चार post, Dadra and Nagar Haveli and Daman Diu में एक पोस्ट रहेगी, दिल्ली में सत्रह पोस्ट, गोवा में तीन पोस्ट, गुजरात में बीस, हरियाणा में सात, हिमाचल में दो, मैंने आपको पहले बता दिया है, जम्मू एंड कश्मीर में चार पोस्ट रहने वाली है, झारखंड में पाँच पोस्ट, कर्नाटका में तेरह पोस्ट, केरला में पंद्रह पोस्ट, लेह में एक, लक्षद्वीप में एक पोस्ट, मध्य प्रदेश में बारह, महाराष्ट्र में सेवेंटी फाइव पोस्ट, मणिपुर में दो, मेघालय में दो, मिजोरम में एक, नागालैंड में तीन, ओडिशा में सात, पुदुचेरी में दो, पंजाब में बारह, राजस्थान में बारह, सिक्किम में दो, तमिलनाडु में चौबीस, तेलंगाना में दस, त्रिपुरा में चार, उत्तर प्रदेश में बाईस पोस्ट, उत्तराखंड में पाँच, वेस्ट बंगाल में बारह पोस्ट फिलअप होने वाली है। टोटल 325 पोस्ट यहाँ पर फिलअप होने वाली है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो इसके लिए आप कम से कम ग्रेजुएट होने चाहिए और आपकी एज 21 से 30 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपका होगा ऑनलाइन रिटन टेस्ट, इसके बाद आपका होगा रीजनल लैंग्वेज टेस्ट। अगर आप दसवीं या बारहवीं में हिंदी पढ़े हैं तो आपका ये टेस्ट नहीं होने वाला है। आप हिमाचल में अप्लाई करोगे तो आपकी लैंग्वेज हिंदी रहने वाली है। अगर हम बात करें कि रिटन टेस्ट में क्या क्या आपसे पूछा जाने वाला है तो यहाँ पर quantitative aptitude, quantitative reasoning, general English, general financial awareness, computer knowledge, total सौ नंबर का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन रहेंगे और एक घंटे का टाइम आपको दिया जाने वाला है। स्टाइपेंड या सैलरी की बात करें तो आपको नौ हज़ार रुपये यहाँ पर स्टाइपेंड दिया जाने वाला है। इसके अलावा बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। अगर आपको जनरल ओबीसी कैटेगरी से तो आपको देने होंगे नौ सौ चवालीस रुपये। All women S C S T के लिए फ़ीस रहेगी सात सौ आठ रुपये। दिव्यांग भाई और बहनों के लिए फ़ीस रहेगी चार सौ बहत्तर रुपये। इसके अलावा यहाँ पर मैं बात करूँ कि आपको अप्लाई कैसे करना है तो लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर जाकर आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं और इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। हमारी आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा।